नमस्कार दोस्तों, देखिए मित्रों, अभी REET का एग्ज़ाम है आपके सामने और अभी जो लास्ट मैंने वीडियो बनाया था कि किस तरह से आपको इन दिनों ध्यान रखना चाहिए, कौन सी गलतियां नहीं करनी चाहिए, उसमें कई विद्यार्थियों ने एक चीज़ पूछी थी कि सर जो SST की 12 यूनिट है उसको हम कैसे Complete करें, क्योंकि 12 यूनिट का अगर आप मैटर देखोगे तो एक तरह से देखने में ये मैटर बहुत ज़्यादा है, तो इसको 10-12 दिन के अंदर आप कैसे कवर करें, कैसे रिवीजन करें, किस तरह से टॉपिक में कौन सी चीज़ें पढ़ें, बहुत महत्वपूर्ण वीडियो आपके लिए होगा ये, तो बहुत अच्छे से एक एक चीज़ को सुनिएगा। और एग्जाम से पहले दो बार आप SST की इन 12 यूनिट का आराम से रिवीजन कर पाओगे, आराम से, बिना किसी समस्या के। तो कौन सी चीज़ों का ध्यान में रखना है, किस तरह से आप इन 12 यूनिट को 10-12 दिन में Complete करें और उसके बाद में जो और समय आपको बचता है उसके अंदर आप जो है इसको दोबारा जो है वापस रिपीट कर सकते हैं और इसमें कोई समस्या नहीं आएगी, बहुत आराम से इसको Complete कर सकते हैं। एक सही तरीके का मैनेजमेंट चाहिए, किस तरीके से पढ़ना है ये हमें पता होना चाहिए और क्या-क्या पढ़ना है ये सबसे महत्वपूर्ण है। तो पूरा वीडियो लेक्चर बहुत अच्छे से सुनिएगा। इससे पहले आपसे जो ये टॉपिक है महाजनपद काल का, तो इसमें से एक क्वेश्चन पूछते हैं, देखते हैं आप में से कितनों को चीजें याद हैं। मत्स्य जनपद की राजधानी क्या थी, ये आपको कमेंट करके बताना है कि जो मत्स्य जनपद था, 16 महाजनपद थे, उन 16 महाजनपदों में एक जनपद था वो मत्स्य भी था। मत्स्य जनपद की राजधानी क्या थी वो आपको कमेंट करके बताना है और वीडियो को लाइक जरूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। देखिए सबसे पहले मैं कुछ दो चार चीज़ें हैं एक साथ उस पर बात कर लेते हैं। पहले तो कुछ चार पांच पॉइंट है वो मैं आपको बता देता हूं, उसके बाद जो टॉपिक है उसमें से क्या-क्या कैसे कैसे पढ़ना है एक दो टॉपिक लेकर के आपको बताऊंगा, तो उस तरीके से आपको पढ़ाई करनी है। देखिए उद्देश्य मैंने रखा है कि 12 यूनिट को 12 दिन के अंदर आपको कैसे Complete करना है। आप चाहें तो इसको 10 दिन के अंदर भी आराम से कर सकते हैं, 10-12 दिन हो गए और एग्जाम से पहले एक बार और रिपीट हो जाएगा आपका, एग्जाम से पहले दो बार आपका इस पूरे सिलेबस का रिवीजन हो जाएगा। देखिए सबसे पहली बात है, डेली के कम से कम 4-5 घंटे जो है वो आपको SST को देना पड़ेगा। कोई दिक्कत नहीं है, 4-5 घंटे तो आप आराम से SST को दे सकते हैं। आप कहेंगे सर बाकी जो घंटे हैं वो क्यों नहीं रखे साथ में, वो घंटे फिर आप जो साइकोलॉजी है जिसके 30 क्वेश्चन आएंगे और दो आपकी भाषाएं हैं जिसमें से 15-15 तो शिक्षण विधियां हैं। कितनी आसान है, क्या ऐसा शिक्षण विधियों में कुछ नहीं होता है, लगभग वही मिलती जुलती चीजें हैं, तो आपको उनको बराबर टाइम देना चाहिए। और वो ऐसी चीजें हैं जो संख्या में उसमें है कम, लेकिन आपको अंक उतने ही दिलवाएगी, बहुत शानदार।
तो नब्बे अंकों का मैटर तो केवल ये यही है, साइको का और दो भाषाओं का। और भाषाओं के अंदर भी पंद्रह पंद्रह नंबर की तो शिक्षण विधियाँ हैं, तो उन पर आप थोड़ा विशेष ध्यान दें शिक्षण विधियों पे। तो ये बाकी जो समय रखा है वो मैंने आपके इनके लिए रखा है, नब्बे अंकों के लिए, कि आप इनको भी अच्छा वेटेज दें। साइकोलॉजी के अंदर कैसे क्या पढ़ना है, तो जो पहली यूनिट है उसका पूरा मैंने एक बड़ा वीडियो बनाया था, आपको निश्चित रूप से बहुत बेनिफिट होगा कि क्या पढ़ना है उसमें। ऐसा नहीं हो कि कहीं आप जो ऐसी ऐसी चीजें पढ़ के चले जाएं कि एग्जाम से एग्जाम में वो उतनी महत्वपूर्ण हो ही ना, तो उसको आप देख लीजिएगा, अभी बनाया था कुछ दिन पहले। तो बाकी जो आपका समय है वो इन नब्बे अंकों के लिए है। चार पांच घंटे आप आराम से दे सकते हैं SST को, आपको देने चाहिए। टॉपिक को कैसे पढ़ें इस पर मैं अभी आगे बात करूंगा टॉपिक पे। एक दिन में एक यूनिट का रिवीजन करें और आराम से आप कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। चार पांच घंटे के अंदर आप एक यूनिट Complete कर सकते हैं। कैसे करेंगे वो इस टॉपिक वाले में आपको बताऊंगा मैं। तो आप टारगेट लेकर के चलें कि एक दिन में मुझे एक यूनिट Complete करनी है। आरबीएससी और NCERT की जो किताबें हैं तो इनके अंदर जो मैटर है, आप चाहे अब इस टाइम RBSE ही पढ़ लो वो तो बेटर है ज़्यादा, और NCERT भी पढ़ो तो ठीक है, नहीं तो कम से कम RBSE की किताबें तो आप इस टाइम पढ़ ही लो। फिर आपको लग रहा है कि नहीं मेरे से तो पहले मैंने ऑलरेडी RBSE की पढ़ रखी है, तो फिर बहुत अच्छी बात है। अब इस समय आपको लगता है कि नहीं मैं और ज़्यादा नहीं पढ़ सकता, तो केवल RBSE की ही किताबें पढ़ो, ले, लेकिन उनको पढ़ो ज़रूर, क्योंकि जो आपका REET का सिलेबस था और है वो RBSE के टॉपिक बिल्कुल टॉपिक टू टॉपिक है। तो इसलिए कम से कम RBSE की किताबों को तो आप ध्यान में रखो, आपके पास किताबें होनी चाहिए, जैसा कि आ, मेरा मानना है। तो कि आपने एक बार तो कम से कम उनको पढ़ा ही होगा, नहीं तो यूट्यूब पे मैंने सारे वीडियो अपलोड करके हैं सिक्स से टेंथ टेंथ Complete RBSE की किताबों के जो पहले चलती थी। तो चाहिए आप उसको फास्ट मोड पे सुने या आपके पास वो किताबें हैं तो आप उनको फास्टली जो है अपनी आंखों से निकाल सकें। बहुत ज़्यादा गहराई से बचें, ये पॉइंट बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जो बछड़ा है उस बछड़े को हाथी की खुराक नहीं दी जाती, ये चीज़ बहुत ध्यान से रखिएगा इसको, क्योंकि अगर आप इसमें भारत के भूगोल का भी सिलेबस देखेंगे तो वो इतना बड़ा है कि अगर आप कहीं किसी कोचिंग संस्थान में भी पढ़ेंगे तो कम से कम दो से ढाई महीने का सिलेबस होता है कम से कम, अगर आप पूरा वैसे डिटेल में देखें तो। लेकिन आपको REET के अकॉर्डिंग पढ़ना है, आपको कोई कॉलेज व्याख्याता, कोई फ़र्स्ट ग्रेड, कोई उसके हिसाब से नहीं पढ़ना है REET में। अगर आप उसके हिसाब से पढ़ने लगे, आप कई मार्केट में गाइड ऐसी है कि एज it is उन्होंने जो यूपीएससी वाला या आरएस वाला जो मैटर की किताबें हैं वो एज it is उसके अंदर दे दिया। अब वो इतना ज़्यादा मटेरियल हो गया, दुनिया भर के पहाड़ पर्वत जिनकी कोई आवश्यकता नहीं है सारे गोटे लगाने की, अब विद्यार्थी उसमें फंसे हुए पड़े हैं और इतना मैटर याद होता नहीं है।
तो बहुत ज्यादा गहराई से आपको बच के चलना है, आपको वो ही पढ़ना है जो REET के एग्जाम के अकॉर्डिंग है। और पिछली बार का पेपर देख लेना SST का 2021 के अंदर जो बाद में सरकार ने कैंसिल कर दिया था, आप वो पेपर देख लेना। उससे पहले वाला भी REET का पेपर देख लेना 2018 वाला, उससे पहले वाला भी देख लेना चाहिए। यही एक सिंपल वे में प्रश्न पूछे जाते हैं जो REET के अकॉर्डिंग आना चाहिए। दो चार क्वेश्चन अगर कोई चार पांच क्वेश्चन भी अगर घुमा के पूछता है तो वो प्रश्न कभी भी मेरे डिसाइड नहीं करते हैं, उन पर ध्यान ही नहीं देना चाहिए। कई विद्यार्थियों की ये बहुत बड़ी मिस्टेक होती है, वो उन क्वेश्चनों को पकड़ के पीछे पड़ जाते हैं, ये क्वेश्चन इन्होंने कहां से पूछा होगा। अरे वो जिसने भी पूछा है वो जाने, छोड़ो उसको। बाकी जो 90% मैटर तो आपके हाथ में है, जो सिंपल सिंपल वे में पूछा जाएगा तो उसको ध्यान में रखो। अब एक दिन में एक यूनिट आप कैसे Complete कर सकते हैं, अब मैं आपको बताता हूं। अब ये देखिए, जैसे मैंने जैन धर्म का वीडियो बनाया था REET के लिए कि किस तरह से आप रिवीजन करें, कौन से टॉपिक पढ़ें। 18 मिनट 46 सेकंड, 19 मिनट के अंदर पूरे जैन धर्म का जो है वो रिवीजन हो गया। ये बौद्ध धर्म से संबंधित है, 30 मिनट 36 सेकंड। शुरू में इसमें एक दो मिनट तो बताया था कि किस तरह से नोट्स वगैरह बनाए, तो मान के चलो 27-28 मिनट के अंदर आपके पूरे बौद्ध धर्म का रिवीजन है और 100% इसमें से REET में एग्जाम में प्रश्न आएगा। तो आप इन वीडियो को एक बार जरूर देखना। अगर यूट्यूब पे सर्च करोगे जैन धर्म बाई अजय चौधरी, बौद्ध धर्म बाई अजय चौधरी, कुछ भी लिख के सर्च करोगे ये आपके सामने वीडियो आ जाएंगे और आप एक बार उनको देखना, आपको पता चल जाएगा कि किस तरह से कौन-कौन से टॉपिक आपको पढ़ने, किस तरह से पढ़ना चाहिए, क्या-क्या चीजें पढ़नी है। अब जैसे मैं एक यूनिट का आपको बता रहा हूं, भारतीय सभ्यता, संस्कृति और समाज, इसमें आपकी सिंधु घाटी सभ्यता है, वैदिक संस्कृति है, जैन और बौद्ध धर्म है, महाजनपद काल है। अब जैन और बौद्ध धर्म के तो ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखे हैं, 18 मिनट और 30 सेकंड और, और 30 मिनट का, तो 30, 40, 50, 50 मिनट के अंदर आपके ये दोनों टॉपिक Complete होते हैं। कोई मुश्किल काम नहीं है। महाजनपद काल का टॉपिक सिर्फ 15 से 20 मिनट का है। अब महाजनपद जो काल है इसके अंदर आपको जैसे क्या-क्या पढ़ना है। अब कई विद्यार्थी जो हैं वो, अ, बहुत ज्यादा या तो गहराई से जाएंगे, हालांकि महाजनपदों में इतनी ज्यादा जाने की आवश्यकता ही नहीं है। 16 महाजनपद हैं। किन ग्रंथों में महाजनपद के बारे में उल्लेख मिलता है? जैसे बौद्ध धर्म का है, अ, जो बौद्ध ग्रंथ है अंगुत्तर निकाय, जैन का है भगवती सूत्र, उनमें 16 महाजनपदों का जो महाजनपद काल है इनके बारे में पता चलता है। उन दोनों का नाम आपको पता होना चाहिए। 16 महाजनपद हैं कौन से, इन 16 के नाम और इनकी राजधानी और फिर इनके क्षेत्र कौन से थे। अब जैसे अंग महाजनपद है तो अंग महाजनपद की जो राजधानी है वो कौन सी थी? चंपा। क्षेत्र कौन से थे? बिहार के अंदर जो भागलपुर और मुंगेर वाला क्षेत्र है वहां पर।
अब ये चीज इतनी सफिशिएंट है। मगध की बात करें कि मगध की राजधानी कौन सी थी? गिरिव्रज भी थी, राजगृह। और क्षेत्र कौन सा था आधुनिक मगध का? तो आज की जो बिहार की राजधानी है पटना, यानी आप ये कह लीजिए चाहे उस समय का जो, चाहे पाटलिपुत्र, तो आज का पटना और गया वाला, उस समय का नहीं पूछेगा, वो आज का ही पूछेगा। तो आज का कौन सा क्षेत्र हो गया? जैसे पटना और गया वाला क्षेत्र हो गया। जैसे काशी है, काशी की राजधानी क्या थी? वाराणसी। और इसके आज कौन सा क्षेत्र था? इस वाराणसी के आसपास का, यूपी में। जैसे वत्स की राजधानी कौन सी थी? कौशाम्बी। और कौन सा क्षेत्र है? इलाहाबाद के आसपास का क्षेत्र। इलाहाबाद को आज के टाइम हम क्या बुलाते हैं? प्रयागराज। तो प्रयागराज के आसपास का क्षेत्र हो गया। तो इस प्रकार से अब जैसे गांधार है तो गांधार की कौन सी थी? तक्षशिला। कौन सा स्थान है? रावलपिंडी और पेशावर की तरफ वाला, वो वाला। तो ये मेन मेन जो आपको है, बस इसके अलावा और कुछ भी इसमें नहीं पढ़ना है, तो इन चीजों का ध्यान रखिएगा। अब जैसे इसमें अलग हटके क्वेश्चन कोई पॉइंट हो वो आपको ध्यान में रखने की जरूरत है। जैसे दक्षिण भारत का एकमात्र जो है वो कौन सा था? महाजनपद। तो ये जो गोदावरी के तट पर था वो क्या नाम था उसका? अश्मक हो गया ना, अश्मक दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद। तो कुछ हटके हो गया। कौन सी नदी के किनारे था? गोदावरी नदी के किनारे। तो आप 10 से 15 मिनट के अंदर, मैक्सिमम 15 मिनट है, 15 मिनट के अंदर आराम से महाजनपद काल का रिवीजन कर सकते हो, इसको पढ़ सकते हो। क्या-क्या पढ़ना है, कौन सा महाजनपद, 16 नाम, उसके बाद वो किस स्थान पे है, वो स्थान और उसकी राजधानी। अब जैसे मैं आपको सिंधु घाटी सभ्यता का बता रहा हूं, अब अगर आप वैसे सिंधु घाटी सभ्यता अगर पढ़ने लग गए तो आपका एक दिन में एक टॉपिक भी पूरा नहीं होगा। मैंने क्या कहा था, बछड़े को हाथी की खुराक नहीं दी जाती, जितनी उसकी खुराक है उतनी ही दी जाएगी। सिंधु घाटी सभ्यता मैक्सिमम 30 मिनट का टॉपिक है, मैक्सिमम 30 मिनट का, REET के अकॉर्डिंग। क्या क्या पढ़ना है आपको इसके अंतर्गत। अब जैसे सिंधु घाटी सभ्यता की खोज किसने की थी? कि साहब दयाराम साहनी के द्वारा। इसका समय जो है, बेस्ट समय क्या माना जाता है? लगभग 2400 से 1700 ईसा पूर्व का जो समय है वो एक एवरेज इसका बेस्ट समय माना जाता है। हालाँकि उसमें भी अलग अलग है, मैं कोई गहराई से बात नहीं कर रहा, एक ओवरऑल बता रहा हूं। इसके बाद फिर यह सभ्यता थी कौन सी? तो कांस्य युगीन सभ्यता।
कांस्य युगीन सभ्यता, क्योंकि इस समय तक जो है वो लोहे के बारे में जानकारी नहीं थी। एक बेसिक सा कंसेप्ट है, मैंने सैकड़ों बार बताया होगा, लोहे की खोज जो है वो लगभग हजार ईसा पूर्व के आसपास मानी जाती है। लगभग ये एक समय माना जाता है कि इस समय जो है वो लोगों को लोहे के बारे में जानकारी हुई थी। और आप मगध साम्राज्य के बाद में जब महाजनपद काल वगैरह आएगा, आप देखेंगे मगध साम्राज्य के सबसे मजबूत महाजनपद होने का कारण भी था कि वहां बिहार में लोहा बहुत ज्यादा था, तो उन्होंने खूब उससे हथियार बनाए और जिसके पास उस समय हथियार ज्यादा थे वो सबसे ज्यादा, उसके पास सेना भी उतनी बड़ी होगी, सबसे ज्यादा जो है मजबूत भी वही होगा। तो ये जो सभ्यता है ये कांस्य युगीन सभ्यता कही जाती है। फिर उसके बाद आप सिंधु घाटी सभ्यता में आपको क्या पढ़ना है कि आप इसके जो है विस्तार कहां से कहां तक था। तो पश्चिम के विस्तार की अगर आप बात करेंगे तो जैसे सूतका गेंडोर बलूचिस्तान में, ये पाकिस्तान के अंदर है ये। इसके बाद में उत्तर की बात करोगे, उत्तर में कौन सा आ जाएगा? मांडा, मांदा या मांडा भी लिखा है, जम्मू कश्मीर। और दक्षिण की बात करोगे तो दक्षिण में कौन सा आ जाएगा? दैमाबाद, ये महाराष्ट्र की तरफ है, अहमदनगर, दैमाबाद। और पूर्व की अगर आप बात करोगे तो कौन सा आ जाएगा? आलमगीरपुर, मेरठ। अब इन चारों चार स्थान कहां है, कौन से देश में है, यह पता होना चाहिए। सूतका गेंडोर जो है बलूचिस्तान है, पाकिस्तान में। बाकी ये जो तीन है ये भारत में है। इसके अलावा ये चारों किस नदी के किनारे हैं वो नदी भी आपको पता होनी चाहिए चारों की। और वर्तमान में ये सब कौन से स्टेट में है, भारत की भी बात करें तो कौन से स्टेट में है। और इसके बाद में फिर जैसे मान लीजिए पर्टिकुलर कोई विशेषता है कहीं की, जैसे वृहत स्नानागार कहां से प्राप्त हुआ है, वृहत स्नानागार के बारे में आप ये बेसिक चीजें हैं। अग्निकुंड है, अग्निकुंड कहां से प्राप्त हुए हैं, जैसे कालीबंगा है, कालीबंगा से अग्निकुंड प्राप्त हुआ है, लोथल से ही प्राप्त हुआ है। इसके अलावा जैसे मान लीजिए कोई मोहर वगैरह है फेमस, जैसे एक नर्तकी की कांस्य की मूर्ति कहां से मिली है वो आपको पता होना चाहिए। लिपि कैसे लिखी जाती थी, घरों को ये नगर और घर बनाने के लिए कौन सी पत्ती अपनाई थी इन्होंने, ग्रीट पत्ती। इसके बाद में जैसे बंदरगाह है, बंदरगाह के लिए गोदीवाड़ा वर्ड भी लिखा जाता है, तो कहां बंदरगाह थे, जैसे लोथल है वो बंदरगाह के लिए जाना जाता है, बहुत फेमस बंदरगाह था वहां का। तो ये कुछ बेसिक सी चीजें हैं। और इसके अलावा जैसे और भी कई चीजें हैं, कम से कम 15-20 फैक्ट और महत्वपूर्ण इसमें हो सकते हैं। अब एक चीज जो सबसे ज्यादा ध्यान रखनी है सिंधु घाटी सभ्यता में, इसके एक तो महत्वपूर्ण स्थल कौन-कौन से हैं, इसके अलावा कौन सी नदी के किनारे, बहुत मोस्ट चीज है ये, उत्खनन करता, उत्खनन करता कौन थे, कब उत्खनन किया गया और वो कौन सी जगह है। अब स्थल की बात करें तो जैसे कौन सा स्थल है सबसे फेमस है हड़प्पा। चूंकि सबसे पहले खोज हड़प्पा के बारे में ही पता चला था तो इसलिए हम सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता भी कह देते हैं, क्योंकि सबसे पहला स्थल था हड़प्पा सभ्यता। तो अब कौन सी नदी के किनारे, कैसा रावी नदी के किनारे, और इसके बारे में उत्खनन करता तो दयाराम साहनी, माधव स्वरूप वत्स हो गए। समय कब है, लगभग 1921 का समय है। और कहां है, पाकिस्तान का मोंटगोमरी जिला। हो गया पॉइंट। फिर जैसे फेमस स्थान कौन सा है, मोहनजोदड़ो। कौन से नदी के किनारे, सिंधु। उत्खनन करता राखलदास बनर्जी। कब, 1922। और कहां, तो पाकिस्तान के अंदर जो सिंध प्रांत है उसका लरकाना जिला। हड़प्पा ऊपर की तरफ आएगा, यूं आप नीचे की तरफ आएंगे तो मोहनजोदड़ो आएगा। और कौन किसका उत्खनन करता है उसको एक शॉर्ट ट्रिक से जोड़ दो साथ में। अब जैसे मोहनजोदड़ो है, इसके उत्खनन करता है राखलदास बनर्जी। अब कैसे भी आप करके आप याद कर सकते हो, मोहन हम सामान्यतया किसका नाम है, जो भगवान कृष्ण है उनको भी मोहन कहते हैं हम, मनमोहन स्वरूप है उनका, मोहन कहते हैं। तो हम क्या कहते हैं कि अब तो मोहन ही हमारे रखवाले हैं, अब तो मोहन ही हमारे रखवाले हैं। तो मोहन से मोहनजोदड़ो, रखवाले से राखलदास बनर्जी, इतना ही हिंट सफिशिएंट है, चार ऑप्शन में से एक ही क्लिक करना है। तो इस प्रकार से जो है आपको ये चीजें याद करनी है। अब जैसे कालीबंगा है, तो कालीबंगा जो है कौन सी नदी के किनारे था, घग्गर नदी। ये कौन थे उसके उत्खननकर्ता, बीबी लाल बीके थापर हो गए। कौन सा जिला है, राजस्थान का हनुमानगढ़ जिला है। तो इस प्रकार से ये आप चीजें याद कर सकते हैं। और 8-10 महीने में नाम है वो आपको पता हो, किसी स्थान की कोई महत्वपूर्ण विशेषता है, कोई बंदरगाह है, कोई अग्निकुंड है, तो उस तरह से आप उस चीज को याद करें। और यही वैदिक संस्कृति है, मुश्किल से 20 से 25 मिनट का आप जो है वैदिक सभ्यता का है। कौन सा समय है वैदिक सभ्यता का वो आपको पता होना चाहिए। वैदिक सभ्यता के अंतर्गत कैसी सभ्यता थी, एक ग्रामीण सभ्यता मानी जाती है ये। कौन सी, ये वैदिक जो सभ्यता है वो आर्यों की, और इनकी भाषा क्या थी, संस्कृत।
अब इसके बाद में इनका सिस्टम जो था कि ये इनकी प्रशासनिक इकाई क्या थी, कुल, ग्राम, विश्व, जन और राष्ट्र में यह बंटा हुआ था। दस राज्य युद्ध का वर्णन किसके बारे में है, ऋग्वेद में कौन से मंडल में मिलता है, इसके बारे में उल्लेख है। आर्यों का समाज कैसा था, कुछ महत्वपूर्ण दर्शन वगैरह हैं, उनके नाम आपको पता होने चाहिए इसमें। नदियों के जो प्राचीन नाम है वो स्पेशली इसमें पूछता है कि जो नदियाँ हैं उनके प्राचीन नाम क्या मिलते हैं और अभी वर्तमान में हम उनको क्या कहते हैं। अब जैसे झेलम नदी है, झेलम का प्राचीन नाम क्या है, वितस्ता है। रावी का क्या है, परुष्णी है। सतलज का क्या है, सतुद्री है। इसके अलावा जैसे चिनाब है, चिनाब का क्या है, अस्किनी है। व्यास का क्या है, विपाशा है। तो इस तरह से इन नदियों के नाम जो हैं वो प्राचीन क्या नाम है और वर्तमान में क्या नाम है, ये पता होना चाहिए। ऋग्वेद काल के जो देवता थे, किस देवता का किससे संबंध है, इंद्र किस चीज से संबंधित था, वर्षा का देवता, अग्नि जो है वो किस चीज के थे, वरुण किस चीज के देवता हैं। तो ये कुछ बेसिक सी चीजें हैं। सत्यमेव जयते है वो किस उपनिषद से लिया गया है, उपनिषद क्या होते हैं। तो इस प्रकार की कुछ ये टर्म जो है वो आपको मालूम होनी चाहिए। तो ये तो हो गया। तो आपको चार से पांच घंटे भी नहीं लगेंगे। हकीकत है कि इस टॉपिक के अंदर आपको चार पांच घंटे भी नहीं लगेंगे। बस वही बात है कि चार पांच घंटे के अंदर भी आप इसका दो से तीन बार रिवीजन कर डालो। मैंने एक बार का बोला कि एक दिन में एक यूनिट तो आपको पढ़नी चाहिए, एक ही एक ही बार क्यों, उसको दो से दो से तीन बार पढ़ दो उसको। महाजनपद काल पंद्रह से बीस मिनट का है। बौद्ध धर्म मैंने आपको पढ़ा के बताया यूट्यूब पे, तीस मिनट का है पूरा। जैन धर्म अठारह मिनट का है। वैदिक संस्कृति भी बीस से पच्चीस मिनट का है, इतना भी नहीं होगा। सिंधु घाटी सभ्यता मैक्सिमम पच्चीस से तीस मिनट, ढाई से तीन घंटे के अंदर आपका पूरा ये एक रिवीजन हो जाता है। पांच घंटे का मैंने बोला है तो दो बार अच्छे से रिवीजन कर लो इसका। कोई शॉर्ट ट्रिक वगैरह साथ में बैठ रही हो उसको साथ में जोड़ दो। तो ये तो मैंने आपको एक उदाहरण बताया इसका। बाकी जैसे और बात करें तो कई विद्यार्थी कहेंगे सर आप जैसे भारत का भूगोल है और ये शिक्षा शास्त्र या मुद्दे इनके सबके वीडियो मैंने यूट्यूब पे बना रखे हैं, आप सर्च करेंगे इन दोनों यूनिट के वीडियो आ जाएंगे आपके सामने। और उनमें वही बताया जो एग्जाम के अकॉर्डिंग है। मुश्किल से तीन से चार घंटे की एक यूनिट बनेगी अगर उसको एक साथ मिलाएंगे तो। अलग अलग वीडियो हैं, एक साथ मिलाएंगे तो तीन चार घंटे का एक पूरा लेक्चर बनेगा। तीन चार घंटे भी नहीं, ढाई से तीन घंटे में। तो पाँच छह घंटे के अंदर आपकी दोनों यूनिट रिविजन हो जाएगी, क्योंकि मैंने यूट्यूब पे वही पढ़ाया था जो एग्जाम के अकॉर्डिंग था। अब जैसे भारत का भूगोल है, मैं एक उदाहरण आपको इसका बता रहा हूं।
अगर आप गहराई से और सिर्फ किसी गाइड के अकॉर्डिंग ये पढ़ने बैठोगे तो ये टॉपिक ऐसे हैं, भू आकृति, प्रदेश जो है, जलवायु, प्राकृतिक वनस्पति, फिर वन्य जीवन, फिर बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं, फिर मृदा, कृषि फसलें, उद्योग, खनिज, परिवहन, जनसंख्या, मानव संसाधन, विकास के आर्थिक और सामाजिक कार्यक्रम। अगर गहराई से पढ़ने लगे तो वही मारे जाओगे REET में। ये पूरा भारत का भूगोल है ये, और पूरे भारत के भूगोल की अगर आप एक किताब लाते हो तो एक अच्छी ऑथेंटिक किताब आप लेके आना मार्केट से, कम से कम ढाई सौ से तीन सौ, तीन सौ से साढ़े तीन सौ, कम से कम ढाई सौ पेज की किताब आएगी, ढाई सौ से तीन सौ पेज सिर्फ भारत के भूगोल की। तो फिर आपको इसके REET के अकॉर्डिंग आपको इसमें क्या पढ़ना है। अब जैसे भू आकृति प्रदेश वाला मैं आपको बता रहा हूं, सबसे पहले तो भारत से संबंधित जो बेसिक चीजें हैं, अभी जैसे NCERT की किताबें पढ़ा रहा हूं मैं यूट्यूब पे, उसमें पहला चैप्टर आप पढ़ के देखिए। अभी जो कब पढ़ाया था, कल की बात है, कल ही पढ़ाया है NCERT का नाइन्थ क्लास का पहला चैप्टर जो है, उसमें जो चीजें दे रखी है वो REET के एग्जाम के अकॉर्डिंग सफिशिएंट है, आप उसको देखिए चैप्टर को पढ़ के। तो उसमें जैसे यह भारत है तो पूरब से पश्चिम का, अब जैसे इस मैप से ही बता देता हूं आपको, आपके अक्षांशीय देशांतरीय विस्तार हैं, भारत की क्या स्थिति है, आसपास कौन से देश हैं, किस देश से समुद्री सीमा लगती है, कितनी इसकी स्थलीय सीमा है, कितनी समुद्री सीमा है, अगर ये द्वीप समूह को भी शामिल करें तो किस राज्य की किस देश से सीमा नहीं लगती या किससे लगती है, ये इस तरह की बेसिक चीजें हैं। और भारत का अक्षांशीय देशांतर विस्तार, इसकी स्थिति क्या है, वो चीज अगर आप पढ़ेंगे तो 20 से 25 मिनट से ज्यादा की वो चीजें नहीं होती। ये पूरा NCERT का चैप्टर ही मुश्किल से 25-26 मिनट का है, जिसमें एक्स्ट्रा बातें भी लिखी होती है। तो फैक्ट आप देखोगे 20-25 मिनट से ज्यादा का फैक्ट नहीं होगा। अक्षांशीय और देशांतरीय जो इसका विस्तार है वो कितना है, आपके अच्छे से टिप्स पे होना चाहिए, उसमें कोई गलती नहीं होनी चाहिए। किस किस देशों से भारत की सीमा लगती है, पाकिस्तान हो गया, अफगानिस्तान हो गया, इधर ये चाइना हो गया, नेपाल है, भूटान है, बांग्लादेश है, म्यांमार है, ये किससे लगती है, स्थलीय सीमा। दो समुद्र से जुड़े हुए भारत के पड़ोसी देश हैं, मालदीव और श्रीलंका। कौन सा डिग्री चैनल किससे अलग करता है, यहां स्थल भाग से अगर देखेंगे तो जैसे आठ डिग्री चार मिनट, जैसे मैं अक्षांश और देशांतर विस्तार की बात करें, लेकिन आप इस द्वीप समूह से देखोगे तो छह डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश आएगा, तो आठ चार से सैंतीस छह ये आपके टिप्स में होना चाहिए उत्तरी अक्षांश। अड़सठ सात से सत्तानवे पच्चीस पूर्वी देशांतर, ये दोनों ही पूर्वी देशांतर है, अड़सठ डिग्री सात मिनट से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर। उत्तर से दक्षिण का विस्तार कितना है, तीन दो एक चार, तीन दो एक चार। पूर्व से पश्चिम उनतीस तैतीस, ये क्या है, किलोमीटर है ये सब, तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर, उनतीस तैतीस किलोमीटर, दो हजार नौ सौ तैतीस किलोमीटर।
तो ये चीजें हैं। इसके बाद में जैसे आपका आता है भौतिक प्रदेश वाला, एग्जाम में सबसे ज्यादा प्रश्न आपके भारत के भौतिक भूगोल का जो भौतिक वाला पार्ट है, भौतिक प्रदेश वाला, कि जो उत्तर का पर्वतीय प्रदेश, उत्तर का विशाल मैदान, प्रायद्वीपीय पठार और तटीय मैदान और द्वीप समूह है। अब अगर आप वैसे इन पांचों टॉपिक को देखेंगे तो ये बहुत डीपली हो जाती है चीजें, लेकिन आपको सिर्फ मेन मेन चीजें पढ़नी है कि उत्तरी पर्वतीय प्रदेश का मैं आपको एक उदाहरण बता रहा हूं कि उत्तरी पर्वतीय प्रदेश के अंदर आप कैसे उस चीज को कंप्लीट करेंगे। सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि उत्तरी पर्वतीय प्रदेश को हम कितने भागों में बांट सकते हैं। जैसे मैं नॉर्मली आपको बता रहा हूं तो आप उसको तीन भागों में बांट सकते हैं। कौन कौन से भाग हो गए? एक हिमालय हो गया, दूसरा हो गया ट्रांस हिमालय, और तीसरा जो भाग है वो हो गया पूर्वांचल की पहाड़ियां। हो गए तीन भागों में कि साहब हम उत्तर के पर्वतीय प्रदेश को इन तीन भागों में बांट सकते हैं। अब सबसे ऊपर जो है वो कौन सा मिलेगा आपको? ट्रांस हिमालय मिलेगा। यहां से इस प्रकार से ये इसकी श्रेणियां हैं। तो फिक्स से नाम आपको याद होने चाहिए, ये कौन सी होगी, और एक इधर आ जाएगा कैलाश श्रेणी। तो ये चार ट्रांस हिमालय के अंतर्गत आपको चार चीजें पढ़नी है। इस सबसे ऊपर वाली कहती हैं काराकोरम श्रेणी, दूसरी जो है उसको हम कहते हैं लद्दाख श्रेणी, तीसरी जो है इसको हम कहते हैं जास्कर श्रेणी, और इधर ये आ जाएगी कैलाश श्रेणी। ये चार हैं ट्रांस हिमालय में। अब इसके अंदर भारत की सबसे ऊंची चोटी जो है वो कहां पर है? इस काराकोरम श्रेणी में स्थित है, जिसका नाम है के टू, या आप जिसको कहते हो गाडविन ऑस्टिन। यह भारत की सबसे ऊंची चोटी है, और भारत में सबसे ऊंची चोटी जो है वो कौन सी आ जाएगी? कंचनजंगा। ऐसा क्यों? क्योंकि भारत की सबसे ऊंची चोटी, अब ये के टू या गाडविन ऑस्टिन जो है ये पीओके वाले भाग में है। तो अगर आप सिर्फ पूरी तरीके से भारत में देखोगे तो तो कंचनजंगा आएगी, और अगर ओवरऑल भारत का पूछे जिसमें पीओके भी शामिल हो तो फिर कौन सी आ जाएगी? के टू या गाडविन ऑस्टिन। लेकिन के टू या गाडविन ऑस्टिन है किसका हिस्सा? काराकोरम श्रेणी का हिस्सा है। तो कोई महत्वपूर्ण भाग और फिर उसके बाद में उसकी कोई महत्वपूर्ण चोटी हो, वो आपको ध्यान में रखना है। अब जैसे सिंधु नदी एक बहुत बेसिक सा प्रश्न है, वो इन किन श्रेणियों के बीच में से निकलती है? तो सिंधु नदी यहां से जब निकलेगी, निकलने के बाद में लद्दाख और जास्कर श्रेणी के बीच में बहती है वो, इस प्रकार से यूं बह करके और आगे पाकिस्तान की तरफ चली जाएगी, फिर अरब सागर में गिर जाती है। तो सिंधु नदी काराकोरम और लद्दाख के बीच में से बहती है। सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? ट्रांस हिमालय की। ट्रांस हिमालय की बात करें तो केटू या गाडविन ऑस्टिन किसका हिस्सा है? काराकोरम श्रेणी का। तो ट्रांस हिमालय से संबंधित जैसे ये चीजें हैं। अब इसके बाद में आप बात करेंगे हिमालय के बारे में।
अब जैसे हिमालय है उसको आप तीन भागों में बांट सकते हो, कौन कौन से? महान हिमालय, लघु हिमालय और उप हिमालय, या जो ये महान हिमालय, लघु हिमालय, फिर ये उप हिमालय या बाह्य हिमालय आप जिसको शिवालिक कहते हो। अब ये कहाँ कहाँ से है तो वो आपको सारी चीजें पता होनी चाहिए कि साहब महान हिमालय कहाँ से जाएगा, उसके बाद लघु हिमालय और उप हिमालय। तो अब इनके बारे में सबसे ऊंची चोटियां इनकी कौन सी है, कौन सा इनका स्थान है। विश्व की सबसे ऊंची चोटियां जो है वो आपको महान हिमालय में मिलेगी। माउंट एवरेस्ट जो है नेपाल में 8848 मीटर, ये है कौन से का हिस्सा, कौन से हिमालय का? तो महान हिमालय का हिस्सा है। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। अब आप भारत में सबसे ऊंची चोटी आप जो देखते हो कौन सी थी? कंचनजंगा, यहाँ सिक्किम के इस तरफ है, यहाँ पे आठ हजार पांच सौ अठानवे मीटर, आठ हजार पांच सौ अठानवे मीटर। तो ये महान हिमालय की ही चोटियां हैं। जैसे ये माउंट एवरेस्ट हो गई यहाँ पर, ये, ये है कंचनजंगा है, मकालू धौलागिरी ये यहाँ नेपाल में आ जाएगी, मकालू ये जो है ये वाली रही है यहाँ पर इस स्थान पे। तो ये इस प्रकार से आपको ये चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए। लघु हिमालय है उसमें कौन कौन से भाग आते हैं, पीर पंजाल श्रेणी है, धौलाधर है, नाग टिब्बा, महाभारत श्रेणी, ये किसके हिस्से हैं। अब जैसे ये वुग्याल या प्यार किसको कहते हैं, वुग्याल या प्यार, तो उत्तराखंड के अंदर जो घास के मैदान है उनको कहते हैं। मर्ग क्या है, जो कश्मीर में घास के मैदान है उनको हम मर्ग कहते हैं। जैसे गुलमर्ग है, सोनमर्ग है। गुलमर्ग किसके लिए फेमस है, शीतकालीन जो खेल है उनके लिए फेमस है। तो इस तरह की जो चीजें हैं वो होनी चाहिए। तो आपने पहले से अगर पढ़ रखा है और अगर आप रिवीजन करते हो तो 30 मिनट के अंदर आप पूरा एक रिवीजन कर सकते हो भू आकृतिक प्रदेशों का। जलवायु के अंदर आपको मेन मेन जो भारत में कौन कौन सी जलवायु है, जो है कौन कौन सी अवस्थाएं हैं, कैसे वर्षा होती है, कैसे मानसून आता है, तो मेन मेन चीजें ही पता होनी चाहिए। आप 25 मिनट के अंदर अंदर पूरा रिवीजन कर सकते हो मानसून का कि किस तरह से भारत के अंदर मानसून है, और कोई मुश्किल नहीं है। उत्तर पश्चिम है, ये जो दक्षिणी पश्चिमी मानसून क्या है, उत्तर पूर्वी मानसून क्या होता है, पश्चिमी विक्षोभ क्या हो, ये क्या होता है, मानसून पूर्व वर्षा ये क्या है, शीतकालीन जो वर्षा होती है उसको हम क्या कहते हैं यहाँ पर, जो कि भूमध्य सागर की तरफ से आती है पश्चिमी विक्षोभ वाली, तो उसको मावठ कहा जाता है। भारत के अंदर दक्षिण पश्चिमी मानसून जो है वो कैसे वर्षा करता है, क्या उसका सिस्टम है। तो फैक्चुअल चीजें हैं, तो आप इनको, हालांकि है ये चीजें समझने वाली, लेकिन इस वक्त ये नहीं है कि आप पूरा पूरा बहुत गहराई से इनका अध्ययन करो। छोटी छोटी चीजें आपको पता होनी चाहिए कि किस तरह से वर्षा होगी, जिले हैं आप भारत की जिले कौन कौन सी है, मुश्किल से पंद्रह बीस जिले हैं, एक साथ आप इनको याद कर सकते हो। सबसे ज्यादा, सबसे बड़ी मीठे पानी की नेचुरल झील कौन सी है? सबसे बड़ी मीठे पानी की जो ये, ये जो झील है कृत्रिम झील, वो कौन सी है? राजस्थान की कौन सी है? तो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण जो झीलें हैं वो आपको पता होना चाहिए, जैसे जम्मू कश्मीर वगैरह हो गया, ये हिमाचल है, उत्तराखंड है, सिक्किम है। सबसे ऊंची झील जो है भारत की वो आपको सिक्किम में देखने को मिलेगी, अठारह हजार फीट की ऊंचाई पे सिक्किम के उत्तर की तरफ बनी हुई है। मणिपुर में कौन सी है? जैसे लोकटक झील है, तो मणिपुर के अंदर कौन सी झील है? लोकटक। अब कैसे भी याद कर लो, मणि जैसे मणि होता है ना, मणि अगर हाथ से गिर जाए तो जमीन पे गिरेगा तो कैसी आवाज आती है? टक टक की आवाज आती है ना, कोई चीज हाथ से गिर जाए टक टक। तो मणिपुर में कौन सी झील? लोकटक, टक टक, लोकटक। तो मुश्किल पंद्रह बीस झीलें हैं, कौन सी बड़ी है, कौन सी किसी झील की कोई विशेषता हो, लेगून झील क्या होती है। अब जैसे भारत की सबसे बड़ी लेगून झील जो है वो है चिल्का झील, ये कहां पर है? कोलेरू झील ये कहां पर है? पुलिकट झील, इसकी क्या विशेषता है? कौन से दो राज्य हैं जिनकी सीमा पर है ये? कितने अच्छे अच्छे प्रश्न बनते हैं आपके, जैसे आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, उसकी सीमा पर कौन सी है? पुलिकट झील। झील का टॉपिक तो आपका पंद्रह मिनट का है। तो मुझे आशा है कि मैं कुछ चीजें जो आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, आपको गहराई के अंदर इनमें नहीं उतरना। अब अकेले आप राजस्थान के भूगोल में जाओगे दो महीने के अंदर तो राजस्थान का भूगोल चलता है, भारत का भूगोल दो महीने तो सिर्फ भारत के भूगोल पढ़ने में लग जाएंगे। तो आपको उतना वैसे गहराई में नहीं जाना है, आपको बेसिक बेसिक चीजें पढ़नी है, महत्वपूर्ण फैक्ट याद करने हैं। राजस्थान के इतिहास में राजवंश का इतिहास है, राजस्थान के प्रमुख राजवंशों का इतिहास। अब जिसकी राजस्थान हिस्ट्री पढ़ी हुई है अच्छे से, या जो nd grade के विद्यार्थी तो उनके तो पूरा डिटेल में है सारा, तो उनको तो पता है। अब जैसे मान लो जो सिर्फ REET के लिए अगर आपको पढ़ना है तो राजस्थान के प्रमुख राजवंशों का इतिहास मैक्सिमम आपका एक प्रश्न इसमें से ज्यादा से ज्यादा पूछा जाएगा। मैक्सिमम दो मान लो, दो भी ज्यादा ही है, एक दो प्रश्नों से ज्यादा तो इसमें से नहीं आएगा, मैक्सिमम दो प्रश्न मान लो आप। तो प्रमुख राजवंशों के इतिहास के अंदर जैसे मैंने चौहान राजवंश का यहां एक रिवीजन वीडियो बना रखा है यूट्यूब पे ही, तो आप चौहान राजवंश By Ajay Choudhary लिखोगे तो आपके सामने वो एक वीडियो आ जाएगा, मुश्किल से पच्चीस तीस मिनट का वीडियो है। पूरे चौहान राजवंश का उसमें रिवीजन है। मेन मेन शासकों के बारे में, इनकी राजधानियां या किसी का कोई महत्वपूर्ण युद्ध हो वो पता होना चाहिए। कई बार विद्यार्थी इसमें कुछ फैक्ट के अंदर बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं और वो कई फैक्ट है ही कंफ्यूज वाले। अब जैसे हल्दी घाटी का युद्ध अठारह जून है कि इक्कीस जून है, अब अच्छी ऑथेंटिक किताबों में आपको दोनों ही मिलेंगे, तो वो विद्यार्थी उस पर बैठ जाता है कि नहीं नहीं मैं जब तक ये सही इसका, इस तरह के कई फैक्ट आपको मिलेंगे राजस्थान से संबंधित।
आप विश्व का जीके पढ़ते हो, भारत का जीके पढ़ते हो, वहां आपको कंफ्यूज वाले फैक्ट इतने नहीं मिलते हैं। लेकिन जब आपके राजस्थान का इतिहास और राजस्थान की कला संस्कृति पढ़ते हो या फिर राजस्थान का भूगोल ही क्यों ना हो, आपको राजस्थान से संबंधित कई फैक्ट के अंदर आपको मतभेद मिलेगा। तो उसको इग्नोर करो, नजरअंदाज करो और आगे बढ़ो। उनका दिमाग, विद्यार्थियों का दिमाग घूम जाता है कि नहीं जब तक ये फैक्ट मेरे से नहीं होगा मैं जो कैसे करूं इसको। भाई एग्जाम में भी जब आप परीक्षा हॉल में बैठते हो और कोई क्वेश्चन आपको नहीं आता तो क्या आप उसी पर ही बैठे बैठे रहते हो, वही वहीं बैठे रहते हो उसी क्वेश्चन पे, आगे बढ़ते हो ना इसको छोड़ के। यही स्थिति आपको यहां करनी है कि कोई चीज अगर आपको लग रही है कि नहीं है, दोनों ही आंसर में भिन्नता है और कई ऐसे फैक्ट हैं राजस्थान जीके से संबंधित, वो देख लो और फिर एग्जाम में जिस तरह का क्वेश्चन आता है उस तरह से उसको सोल्व करो, नहीं होता छोड़ो उसको, आगे बढ़ो। क्योंकि वो जो फैक्ट में जिसमें आपको कंफ्यूजन है उसमें सारी दुनिया ही कंफ्यूज है। तो आपको ये तो सोचना ही नहीं है कि किसी दूसरे का सही हो जाएगा, वो सबका एक जैसा ही होगा, फिर होगा तो सही होगा तो सबका है, नहीं तो गलत है तो सबका है। तो इस तरह से आपको पढ़ना है। प्राचीन सभ्यताएं और जनपद, हमेशा इसमें से एक प्रश्न पूछा जाता है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, महत्वपूर्ण नेता कौन से थे राजस्थान के, महत्वपूर्ण जो क्रांतिकारी हैं, कौन कौन से स्थल थे, कौन सी सैनिक जो छावनी है वो थी, किस सैनिक छावनी में किस महत्वपूर्ण क्रांतिकारी का संबंध है, वो चीजें पता होनी चाहिए। जैसे राजस्थान का एकीकरण है, प्रमुख व्यक्ति तो हो गया। राजस्थान की कला संस्कृति के अंदर दुर्ग, महल, स्मारक, मेले, त्योहार, लोक कलाएं, राजस्थान की चित्रकला। अब जैसे मेले त्योहार है, अब राजस्थान के त्योहार है, त्योहार बहुत आसान है, मुश्किल से 15 से 20 मिनट का टॉपिक है त्योहार का। और मेनली सबसे ज्यादा त्योहार इसमें आते हैं हिंदुओं के त्योहार, लगभग 50 से 60 त्योहार हैं, बाकी त्योहार बहुत कम है। जैसे जैनों के जो त्योहार है मुश्किल से 4-5 है, सिख धर्म जो है उनके 4-5 हैं, मुस्लिम धर्म के 7-8 मान लो, तो टोटल 70 से 75 त्योहार है। अब इनके बारे में जो कुछ महत्वपूर्ण है और इनको मंथ के हिसाब से याद करोगी, जैसे चैत्र है उसमें कौन सा आएगा, तो इस प्रकार से बैसाख में कौन से आते हैं। अब सबसे ज्यादा त्योहार आपको देखने को मिलेंगे कार्तिक मास में और चैत्र मास के अंदर और भाद्रपद, खास करके कार्तिक और भाद्रपद, इन दोनों माह के अंदर सबसे ज्यादा त्योहार देखने को मिलते हैं। इनको थोड़ा ज्यादा ध्यान से पढ़ो। त्योहारों की शुरुआत किससे मानी जाती है, तीज कौन सी तीज कब आती है, बड़ी तीज, छोटी तीज, पहले कौन सी आती है, बाद में कौन सी आती है, तीज किसी स्थान की फेमस हो पर्टिकुलर नाम से, तो वो पता होनी चाहिए। तो जो बेसिक चीजें एक विद्यार्थी को आपको भी लगता है कि हाँ कम से कम एक दसवीं क्लास तक एक विद्यार्थी को जितना पता होना चाहिए इतना तो मुझे पता हो, उतना ही आप पता कर लीजिए, आप आराम से इन यूनिट को कवर कर सकते हैं। और एक दिन में एक यूनिट को कवर करना कोई मुश्किल काम नहीं है। अगर एक दिन में सिर्फ ये करेंगे कि मैं तो एक टॉपिक आज का एक दिन का एक करूंगा, तो फिर नहीं हो पाएगा। एग्जाम से पहले कम से कम दो बार आपको इसका रिवीजन करना चाहिए। और मैं तो कह रहा हूं दो बार क्यों, एक दिन में कम से कम पांच घंटे SST का रिवीजन करो एक यूनिट का, तो उसको पढ़ने की स्पीड तो आपकी फास्ट इतनी तो होनी चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि बच्चे की तरह आप धीरे धीरे समय के हिसाब से काम होता है तो उसको आप कर सकते हो। जनसंख्या से संबंधित प्रश्न पूछा जाता है, कौन सा ज्यादा कौन सा कम है, सबसे बड़ा कौन सा राज्य है, सबसे छोटा कौन सा है, बढ़ता हुआ लिंगानुपात, घटता हुआ, कौन सा एक नंबर, कौन सा दो नंबर, कौन सा, इस प्रकार से जो भी चीजें इसमें। अब जैसे नाइन्थ क्लास की जो ज्योग्राफी NCERT की जो अभी चल रही है, जिसका मैंने एक चैप्टर पढ़ा है और उसमें पांच चैप्टर और हैं, उसमें आपके पूरे भारत का भूगोल लगभग कवर हो जाता है और मुश्किल से एक ही वीडियो 25 से 30 मिनट का बनेगा, तो आप इसको आराम से पढ़ सकते हैं ना। अब ये जैसे नाइन्थ क्लास की ज्योग्राफी है NCERT की, ये एक चैप्टर तो मैंने पढ़ा दिया कल ही। अब इसमें देख लीजिए भारत का भौतिक स्वरूप, अपवाह है, जलवायु, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य प्राणी, जनसंख्या। बाकी जो कुछ बचे कुछ चैप्टर होंगे वो नेक्स्ट क्लास में आ जाएंगे टेंथ में। तो कितने कितने पेज है, मुश्किल से पांच पांच छह छह पेज है, और वो भी एक्स्ट्रा मटेरियल भी इनमें जैसे बातें कई ज्यादा है, मेन फैक्ट फैक्ट तो कम ही होते हैं इसमें NCERT में, तो वो मेन मेन फैक्ट भी निकालेंगे तो एक एक पेज से ज्यादा का फैक्ट नहीं निकलता इन किताबों में। और ये इसलिए याद होनी चाहिए क्योंकि पेपर इन्हीं से होके निकलेगा। डायरेक्ट विद्यार्थी बड़ी बड़ी गाइड उठा लेता है तो आपको चीजें याद रहती है कम, छोटी से बड़ी की तरफ जाओगे तो ये चीजें तो कम से कम आपको याद होनी चाहिए। और आपका 90% तो पेपर पिछली बार का तो 100% ही पूरा था, आप 90% ही 80% ही मान के चलो, इतना तो कम से कम पेपर आपको मिलेगा ही मिलेगा इन किताबों में से। और इन चीजों का कोई शॉर्टकट नहीं है। अगर आपके दिमाग में कोई भी भ्रम है तो उसको निकाल देना। अगर कबूतर आंख बंद करके ये सोचे कि मुझे बिल्ली अब नहीं देख रही और मैं सुरक्षित हूं, तो ये गलती उस बिल्ली की नहीं है, उस कबूतर की है। तो आपको उस कबूतर की तरह नहीं बनना है कि आंखें बंद करके गलतफहमी का शिकार हो जाएगा, नहीं नहीं मैं मेहनत तो कर ही रहा हूं सही डायरेक्शन में, और एक जो सही रास्ता है उसके अलावा अगर आप कुछ भी इस तरह का सोचते हैं तो फिर वही बात होगी कि मेहनत भी की और बेकार भी हो गई। हम कहते हैं कि मेहनत कभी बेकार नहीं जाती, ऐसा नहीं है, सही दिशा में की भी मेहनत बेकार नहीं जाती। मेहनत सही डायरेक्शन में होना जरूरी है। अगर गलत डायरेक्शन में आप मेहनत करोगे, आपका समय सबसे बड़ी चीज वो जा रहा है, अवसर जा रहा है हाथ से।
तो मुझे आशा है कि मैं जो चीज़ें आपको समझाना चाह रहा हूँ, जो बताना चाह रहा हूँ, वो मैंने कुछ उदाहरण के माध्यम से आपको समझाए हैं। आप निश्चित रूप से इनको पढ़ें और निश्चित रूप से आपको लाभ होगा। तो बाकी और कोई क्वेरी वगैरह हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। और बाकी यूट्यूब में बहुत कुछ है, इन वीडियो मैंने इतने वीडियो बना रखे हैं, ऐसे ऐसे एक्सीलेंट और सुपर वीडियो हैं। और जो साइकोलॉजी है उसका 18 घंटे का वो सारे वीडियो, कोई 15 मिनट का था, कोई 20 मिनट का था, उनको मैंने कंबाइंड करके बना दिया। वो लगभग 18 घंटे की पूरी साइको है REET की। वो गागर में सागर और ऐसी जबरदस्त चीजें हैं उसमें, तो आपके लिए उपलब्ध यहाँ यूट्यूब पे बहुत कुछ है, बिल्कुल निःशुल्क, जिसका कोई चार्ज नहीं है। RBSE की किताबें हैं, NCERT की आपकी हो ही रही है, लगभग मेन मेन चीजें तो हो गई, हिस्ट्री ज्योग्राफी का चल रहा है। और NCERT की जो पॉलिटी है उसमें ज़्यादा मैटर वैसे भी नहीं है, तो पॉलिटी आप RBSE की किताबों से ज़्यादा करोगे वो ज़्यादा बेटर रहेगा। हालांकि ये भी पढ़ो अच्छी बात है, लेकिन पॉलिटी के अंदर इतना ज़्यादा मटेरियल नहीं है इन NCERT की किताबों में। हिस्ट्री ज्योग्राफी में तो फिर भी बढ़िया है, लेकिन पॉलिटी में उतना ज़्यादा मटेरियल नहीं है। अब जिसने किताबें पढ़ी हो उसको पता है कि इनमें क्या है क्या नहीं है। तो RBSE पहले वाली किताबों में उनमें मैटर थोड़ा ज़्यादा था कंपेरिजन में। तो ये चीज़ें हैं। तो मुझे आशा है आपको निश्चित रूप से चीज़ें काफ़ी क्लियर हुई होगी कि किस तरह से पढ़ना है और कैसे पूरा सिलेबस कवर करना है। एग्जाम से पहले कोशिश करना कि 2-3 बार आराम से इसका रिवीजन कर पाओ। पहली बार रिवीजन अगर आप 5 घंटे में करोगे, दोबारा इस यूनिट का रिवीजन जब आप करोगे आप 2 घंटे में ही कर जाओगे। और ऐसा समय भी आएगा इस पूरी यूनिट का रिवीजन आप 1 घंटे में भी आराम से कर सकोगे। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, सिलेबस को समेटना देखिए कि किस प्रकार से मैं समेटूं, मैंने काफ़ी चीज़ें आपको बताई है। तो आज के वीडियो के अंदर इतना ही। और कोई RBSE की या NCERT की टेस्ट सीरीज लेना चाहे जिसमें पूरी इन किताबों का निचोड़ है उन टेस्ट सीरीज में, तो आप ले सकते हैं। मेरी ऐप जो है उस पर उपलब्ध है। और आपको लग रहा है कि नहीं मुझे कोई ऐसी आवश्यकता नहीं है, तो वो आपकी इच्छा है। मेरा काम है एक अच्छी चीज़ उपलब्ध करवाना बिल्कुल न्यूनतम शुल्क पे। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।